आपका Pragya Pravah चैनल में स्वागत है। पूर्व में हमने वेदांत सार के मंगलाचरण और वेदांत सार के परिचय पर चर्चा की थी। आज उसके अगले चरण के रूप में अनुबंध चतुष्टय पर चर्चा करनी है। अनुबंध चतुष्टय में यह बताया गया है कि वस्तुतः हम कोई कार्य करते हैं तो उस कार्य का अधिकारी कौन है, उस कार्य करने का संबंध किससे है, उसमें विषय क्या है और उसका प्रयोजन क्या है, इन पर हमें चर्चा करनी है। अनुबंध चतुष्टय जैसे कि नाम से ये स्पष्ट है, अनु अभिप्राय होता है पश्चात, और बंध, बंध का मतलब जो बांध ले, जोड़ दे, हमारे प्रयोजन से जो जोड़ दे वह अनुबंध होता है। इसी को कहा गया है अ बॉन्ड ऑफ कनेक्शन और कॉज। इसका अभिप्राय यह है कि जब हम किसी कार्य की शुरुआत करते हैं तो ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं जो उस कार्य से बांधती हैं, उस कार्य से जोड़ती हैं, उस कार्य से उनका क्या संबंध होता है, इन्हीं पर अनुबंध चतुष्टय आधारित है। अनुबंध चतुष्टय का जो पहला चरण है वह इसी को योगेंद्र सदानंद ने कहा है, तत्र अनुबंधो नाम अधिकारी विषय संबंध प्रयोजनानि। अर्थात अनुबंध का नाम, अनुबंध में क्या समाहित है? अधिकारी, दूसरा विषय, तीसरा संबंध और चौथा प्रयोजन। अधिकारी का अभिप्राय क्या है? पात्रता से है। जब हम कोई काम शुरू करते हैं तो उसमें हमारी योग्यता का परीक्षण होता है। अगर आप विविध परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो जो परीक्षाएं ली जाती हैं उसमें आपका यही परीक्षण होता है कि वास्तव में आप में वो पात्रता है या नहीं। अर्थात किसी भी कार्य को करने की जो पहली योग्यता होती है, जो पहली शर्त होती है, वह है अधिकारी। अधिकारी होने का अभिप्राय है कि आप उस कार्य करने का अधिकार रखते हैं या नहीं, you are eligible और नॉट. बौद्ध दर्शन में जब हम किसी विश्वविद्यालय में प्रवेश करने की प्रक्रिया होती थी, जो विश्वविद्यालय थे, तो उसमें होता था उपधा परीक्षण। उपधा परीक्षण का अभिप्राय है कि हम पहले परीक्षण करेंगे कि आप इसके योग्य हैं या नहीं। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर भी वेदांत सार में प्रवेश करने के लिए सबसे पहला गुण है, सबसे पहली शर्त है आपका अधिकारी होना। इस पर हम विस्तार से आगे चर्चा करेंगे। दूसरा बिंदु है विषय, अर्थात इसका विषय क्या है, हम इस कार्य में क्यों प्रवेश करें। तो इसके लिए इसमें योगींद्र सदानंद ने वेदांत सार के संदर्भ में दो विषय बताए हैं। पहला क्या है? जीव ब्रह्मैक्यम।
दूसरा है शुद्ध चैतन्यम प्रमेयम, जीव ब्रह्मैक्यम, अर्थात जीव और ब्रह्म की एकता। जीव बराबर ब्रह्म का समीकरण उपनिषदों की वेदांत सार की महान देन है। महान पाश्चात्य विचारक डायसन ने कहा है कि अगर हम दुनिया के सबसे बड़ी उपलब्धि देखें तो यह सबसे बड़ी उपलब्धि हमारे उपनिषदों उपनिषदों द्वारा दी गई और जिसमें उन्होंने प्रतिपादित किया कि आत्मा बराबर ब्रह्म, जीव बराबर ब्रह्म। इसी को विभिन्न उपनिषदों में कहा गया है अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूँ। तत् त्वम असि, वह जो परम सत्ता है तुम ही हो। तो वेदांत सार का मुख्य विषय है जीव और ब्रह्म की एकता, और जब जीव और ब्रह्म की एकता आती है तो उस समय शुद्ध चैतन्यम, अर्थात केवल चैतन्य का शुद्ध रूप रहता है। जितनी भी जड़ता है, जितनी भी माया है, जितनी भी अन्य बंधन आदि के कारण है, वो सब दूर हो जाते हैं। उसके पश्चात तीसरा है संबंध। वेदांत सार के संबंध में जो तीसरा प्रयोजन है, संबंध का अभिप्राय यहाँ पर दो रूपों में है। यह अक्सर विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जाता है कि जो अनुबंध चतुष्टय का तीसरा चरण संबंध है उसमें क्या समाहित है। स्पष्ट उत्तर है बोध्य बोधक भाव। बोध्य क्या है और बोधक क्या है? बोध्य का अभिप्राय है कि हम जो जानने योग्य है, बोध, बोध शब्द बोध से बना है, बोध का अभिप्राय होता है ज्ञान, अर्थात जो हमारे ज्ञान के योग्य है, जो हमारे जानने के योग्य है, वह है बोध्य। और बोधक भाव, उस बोध को बोधक कराने वाला मुख्य तत्व क्या है, किससे हमको उसका बोध होता है। तो जो बोध्य है वेदांत सार के अनुसार वह है जीव ब्रह्मैक्य। हमें किसको जानना चाहिए? हमें जानना चाहिए जीव और ब्रह्म की एकता को। और इसको, इसका ज्ञान कराने वाला कौन है? इसका ज्ञान कराने वाला है उपनिषद प्रमाण, अर्थात उपनिषद। यह ठीक वैसे ही है जैसे कि आप कोई भी विषय पढ़ रहे हैं, कल्पना करिए कि आप साइंस पढ़ रहे हैं, तो साइंस पढ़ने के लिए आपको जिस चैप्टर को पढ़ना है, जीव विज्ञान पढ़ रहे हैं तो जीव विज्ञान में जीव की संरचना, उसका विभिन्न प्रकार के कार्य अंगों के, तो ये जीव विज्ञान का क्या हो गया, जीव विज्ञान का बोध्य हो गया। और फिर कोई भी बायोलॉजी की जो बुक है वो उसकी हो जाएगी बोधक भाव। तो ठीक यहाँ पर इसी प्रकार से बोध्य है जीव और ब्रह्म की एकता, और उसको बोध कराने वाला है उपनिषद। तो इस प्रकार से जो तीसरा संबंध है वह है, जो तीसरा अनुबंध चतुष्टय के जो तीसरा अंग है वह है संबंध। इसको बिल्कुल अवधारित कर लीजिए, अपने मस्तिष्क में बैठा लीजिए। संबंध का अभिप्राय यहाँ पर रिलेशन से नहीं है, संबंध का अभिप्राय यहाँ पर बोध्य और बोधक भाव से है। बोध्य है ब्रह्म और जीव की एकता और बोधक हैं उपनिषद।
अब तीसरा है प्रयोजन। क्या प्रयोजन है? बहुत स्पष्ट मान्यता है कि कोई भी जीव जंतु, मनुष्य की बात छोड़ दें, वह बिना प्रयोजन के कोई कार्य नहीं करता है। संस्कृत में बहुत प्रचलित सूक्ति है, प्रयोजनम अनुदिश्य न मंदो अपि प्रवर्तते। मंदो अपि, मूर्ख व्यक्ति भी बिना प्रयोजन के आगे नहीं बढ़ता है। तो यहाँ पर तो हमें परम तत्व की प्राप्ति करनी है, उस परम तत्व की प्राप्ति के लिए अगर हम प्रयोजन नहीं बताएंगे तो कभी भी प्रवर्तन नहीं होगा। प्रयोजन शब्द में ही निहित है प्रायोजन, प्र माने प्रकृष्ट रूप से, उत्कृष्ट रूप से, योजन, योजन माने जोड़ना, युज धातु से बना है, अर्थात वह मुख्य तत्व जो किसी से हमको जोड़ता है। प्रयोजयति यह सह प्रयोजनः। आप देखिए गवर्नमेंट में ढेर सारी योजनाएं चलती हैं, तो योजना का अभिप्राय ही होता है कि हमको व्यक्ति को इस योजना से जोड़ना है। प्रधानमंत्री जन धन योजना, प्रधानमंत्री जन धन योजना का अभिप्राय है कि जन को धन से जोड़ देना। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो अभिप्राय है वह है स्वरूपानंद की प्राप्ति। मुख्य प्रयोजन क्या है वेदांत सार का? स्वरूपानंद। स्वरूपानंद में दो शब्द हैं, स्वरूप और आनंद। अर्थात हम, हमारा वास्तविक स्वरूप क्या है, हम क्या हैं? जड़ हैं, चेतन हैं, जीव हैं, ब्रह्म हैं, या संसार के विभिन्न पदार्थ हैं। आप देखिए कि हम, हम लोग कहानियाँ सुना करते थे कि उस दैत्य की आत्मा तोते में रहती है। ठीक इसी प्रकार से आज हम अपनी आत्मा को विभिन्न रूपों में ढाल लिए हैं। किसी की आत्मा कार में रह रही है, किसी की आत्मा घर में रह रही है। हम ढेर सारी जो हमारी प्रार्थना है, प्रार्थना का अंग भी क्या होता है, मौला तुम मुझे लिफ्ट करा दे, गाड़ी बंगला कार दिला दे। तो हमारा प्रयोजन क्या है? हमारा प्रयोजन गाड़ी बंगला या कार है, या हमारा प्रयोजन है जो हमारे अंदर परमात्मा तत्व है, जो हमारा वास्तविक स्वरूप है, उसको जान लेना। और जैसे ही उसको जानते हैं हमें आनंद की प्राप्ति होती है। भगवान शंकराचार्य ने इस परम प्रयोजन को बहुत ही सरल शब्दों में बताया है, स्वरूपाविर्भावः मोक्षः। स्वरूपाविर्भावः मोक्षः अर्थात स्वरूपः, अपने स्वरूप का आविर्भाव हो जाना, प्रकट हो जाना। यह कोई नया, नई वस्तु नहीं है, बल्कि हमारे स्वरूप में ही निहित है। इसी को, इसी का जब प्रकटीकरण हो जाता है तो फिर हमको मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। इसीलिए जो वेदांत सार का परम प्रयोजन है वह है स्वरूपानंद की प्राप्ति। इस प्रकार से हमने देखा कि हमारे अनुबंध चतुष्टय में चार चीज़ों का समावेश है। पहला है अधिकारी, अर्थात to test the eligibility of any person that you are eligible or not to go in Vedanta philosophy.
नंबर टू, विषय। हमारा विषय क्या है? What is our subject? Subject is जीव इक्वल टू ब्रह्म, आत्मा इक्वल टू ब्रह्म। और जब हम आत्मा बराबर ब्रह्म के समीकरण को सिद्ध कर देते हैं तो स्थिति क्या होती है? शुद्ध चैतन्यम प्रमेयम। उस समय केवल चैतन्य ही शेष रहता है। शुद्ध शब्द बहुत ही ध्यान देने की बात है। शुद्ध का अभिप्राय है फिर उसमें और कोई भी तत्व समाहित नहीं रहता, अर्थात यहाँ पर जड़ता का नितांत अभाव हो जाता है। उसके पश्चात है तीसरा संबंध। संबंध का अभिप्राय है कि हम क्या जानना चाह रहे हैं, क्या हमारे जाने के योग्य है। जानने के योग्य है जीव और ब्रह्म की एकता, और उसको जानने के लिए साधन है उपनिषद प्रमाण। हम कंपटीशन की बुक्स पढ़ते हैं तो हमारा उद्देश्य होता है सामान्य ज्ञान को जानना, और सामान्य ज्ञान को जानने के लिए जितनी भी किताबें रहती हैं परीक्षा से संबंधित, वह उसकी, उसके लिए प्रमाण होती हैं। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर परम प्रयोजन जीव ब्रह्म ऐक्य है और उसको प्रमाण करने के लिए उपनिषद प्रमाण ये संबंध है। फिर प्रयोजन हमारा है स्वरूपानंद की प्राप्ति, अर्थात जो हमारा वास्तविक स्वरूप है वह क्या है, इसको प्राप्त कराने के लिए जो हमारा मुख्य प्रयोजन है वह है। इस प्रकार से अनुबंध चतुष्टय में चार ऐसी चीज़ें हैं जो किसी को बांधती हैं। अनु का अभिप्राय ही है पश्चात, इसी के पश्चात हम आगे बढ़ते हैं। तो इन, इन, इन प्रयोजनों को या इन चतुष्टयों को, चार चीज़ों को समझ लेने के पश्चात अब हम आते हैं प्रथम चतुष्टय पर। प्रथम चतुष्टय क्या है? अधिकारी। अधिकारी कौन है? इसके लिए योगींद्र सदानंद ने अधिकारी के, के लिए निम्नलिखित योग्यताएं निर्धारित की हैं। सबसे पहली योग्यता उसका क्या है? अध्ययन। अध्ययन किसका अध्ययन करना चाहिए? वेद वेदांग, अर्थात वेदों का अध्ययन और वेदांगों का अध्ययन। वेदांग में आप जानते हैं कि छह हैं: शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, इस रूप में छह अंग हैं। उसके पश्चात है इनका क्या करना चाहिए? अध्ययन। केवल अध्ययन से काम नहीं चलता है, अध्ययन के साथ साथ अधिगम, अधिगत उन्होंने लिखा है। अधिगत का अभिप्राय होता है कि जो भी हमने पढ़ा है उसका हमने अधिग्रहण किया है या नहीं। अगर हमने अधिग्रहण, अधिग्रहण नहीं किया है तो फिर हमारे अध्ययन का कोई भी अभिप्राय नहीं है। सीधे सीधे योगेंद्र सदानंद कहना चाहते हैं कि पन्ना पलटने से कुछ नहीं होने वाला है जब तक ने जब तक आपने उसको आत्मसात नहीं किया है, जब तक वह आप में गहराई से बैठ नहीं गया है, आपके अंदर में ज्ञान के रूप में समाहित नहीं हो गया है। तो और कब? जन्म जन्मनि जन्मांतरे। जन्मनि जन्मांतरे का अभिप्राय है, यहाँ पर स्पष्ट रूप से संकेत करना चाहते हैं पुनर्जन्म का।
व्यक्ति केवल इस व्यक्ति का जीवन इस जन्म में सीमित नहीं है, बल्कि वह जन्म जन्मांतर की पूरी परंपरा है। भगवान शंकराचार्य कहते हैं पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम। अर्थात यहाँ यह बताते हैं कि बार बार जन्म होता है, बार बार मृत्यु होती है और इस रूप में जन्म और जन्मांतर की यह श्रृंखला चलती रहती है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम देखते हैं कि कोई व्यक्ति जन्म से ही वैराग्य वृत्ति का होता है, वैराग्य प्रवृत्ति का होता है, कोई व्यक्ति बहुत ही आसक्त वृत्ति का होता है, भोग वृत्ति का होता है। तो इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे हमारे पूर्व जन्म के संस्कार हैं। यहाँ पर योगींद्र सदानंद यहाँ बताना चाहते हैं कि अगर आपने इस जन्म में नहीं, अगर आपने पिछले जन्म में भी वेद और वेदांग का अध्ययन किया है, शास्त्रों का अध्ययन किया है, तो वह भी आपकी पात्रता में समाहित है, वह भी आपके अधिकारी होने की पात्रता में समाहित है। फिर उसके पश्चात है शुद्ध अंतःकरण। शुद्ध अंतःकरण में काम, शुद्ध अंतःकरण कैसे होगा, उसके लिए आवश्यक है दो चीज़ें। एक तो अगर हम किसी भी चीज़ को शुद्ध करना चाहते हैं तो उसमें जो अनावश्यक वस्तुएं हैं उसको हटा देना, और दूसरी जो आवश्यक वस्तुएं हैं उनको लाना। तो अनावश्यक वस्तुओं को हटाने का अभिप्राय है काम एवं निषिद्ध कर्मों का त्याग, और लाने की वस्तु में क्या है, नित्य नैमित्तिक प्रायश्चित उपासना का अनुष्ठान। अब यहाँ पर काम एवं निषिद्ध कर्मों का त्याग का अभिप्राय क्या है, काम। हम अपनी आसक्ति वृत्ति से जिन कामों को करते हैं वह काम्य कर्म है। काम का अभिप्राय है, काम में दो पदों से मिलकर बना है काम, और इसमें ल्यप प्रत्यय लगा है, अर्थात जिसकी कामना की जाए, जो हमारे लिए चाह की विषय वस्तु हो, वह हो गया काम्य कर्म। यहाँ पर योगींद्र सदानंद सदानंद ने उदाहरण दिया है कि जैसे हम कहते हैं स्वर्ग कामो यजेत, अर्थात अगर किसी को स्वर्ग की कामना हो तो उसे यज्ञ करना चाहिए। यह मीमांसा का बहुत ही प्रसिद्ध वाक्य है। तो वेदांत सार में कहा जाता है कि नहीं, हमें जो भी काम्य कर्म हैं उनका हमें त्याग करना चाहिए। और कबीरदास ने इसको बहुत ही सुंदर भाषा में कहा है, चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, जिनको कछु न चाहिए ते साहन के साह। अर्थात हमारी, हमारे बंधन का कारण क्या है? हमारे बंधन का कारण हमारी चाह है। तो उसी चाह को यहाँ पर संस्कृत भाषा में काम में कहा गया है, हमें उसका त्याग करना पड़ेगा। और उसके पश्चात निषिद्ध कर्म, कुछ ऐसे कर्म होते हैं जो सीधे सीधे हमें मना किया जाता है शास्त्रों के द्वारा उसको करने के लिए। इन्होंने उदाहरण दिया है ब्रह्म हनन आदि, अर्थात ब्राह्मण की हत्या, आगे व्याख्या की है कि गाय की हत्या, हम देखते रहते हैं, गांव में देखते हैं कि अरे तुम्हें गो हत्या का पाप लगेगा, तो उसी का यहाँ पर संकेत किया गया है। गोस्वामी तुलसीदास ने भगवान राम के पृथ्वी में जन्म लेने के प्रयोजन में भी बताया है, विप्र धेनु सुर संत हित लीन मनुज अवतार, अर्थात मनुज के रूप में भगवान राम ने इसलिए अवतार किया कि उन्हें विप्र की और धेनु की रक्षा करनी है, उनका कल्याण करना है। तो इस प्रकार से अगर कोई इसका अकल्याण करता है तो अनिषिद्ध कर्म है। इसी निषिद्ध कर्म का परित्याग की बात यहाँ पर वेदांत सार में की गई है। फिर उसके पश्चात आता है नित्य नैमित्तिक प्रायश्चित उपासना का अनुष्ठान। ये तो हो गया कि हमें इनका त्याग करना चाहिए। अब हमें ग्रहण क्या करना चाहिए? इसमें दो चीज़ें हैं, एक है सकारात्मक, दूसरी है नकारात्मक। सकारात्मक नकारात्मक में क्या है कि हमें इन चीज़ों को छोड़ देना चाहिए। ठीक उसी प्रकार से जैसे आपको कोई बीमारी है तो डॉक्टर बताता है कि इन इन चीज़ों का आपको परहेज करना पड़ेगा, इन चीज़ों को आपको छोड़ना पड़ेगा। अगर आपको खांसी है तो आपको बर्फ़ खाने से, आइसक्रीम खाने से मना किया जाता है। तो ठीक इसी प्रकार से यहाँ काम और निषिद्ध कर्म एक प्रकार से आइसक्रीम है जो कि आपको विभिन्न बीमारियों का कारण बनते हैं। इन बीमारियों को आपको दूर करना है। दूर करने के लिए इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, इन्हें आपको त्याग करना पड़ेगा। उसके पश्चात है करना क्या पड़ेगा। करने के लिए आवश्यक है, यहाँ पर उन्होंने चार चीज़ें बताई हैं, चार तत्व बताए हैं, चार तथ्य बताए हैं: नित्य, नैमित्तिक, प्रायश्चित और उपासना। नित्य कर्म क्या है? जिन्हें हमें प्रतिदिन करना चाहिए, जैसे कि प्रातःकाल, सायंकाल, संध्या वंदन। ये कहते हैं कि नित्य कर्मों को करने से हमें कोई फल की प्राप्ति तो नहीं होती है, हमें कोई नई चीज़ नहीं मिलती है, लेकिन ये क्या करते हैं, यह हमको पाप कर्म करने से रोकते हैं। जो पाप से संबंधित विकार उत्पन्न होते हैं उनसे ये रक्षा करते हैं। तो इस प्रकार से जो नित्य कर्म है यह एक तरह से सुरक्षा कवच हैं, ये सुरक्षा कवच का काम करते हैं। अगर आप इनको करते रहेंगे तो जो पाप से संबंधित प्रभाव हैं वह निष्प्रभावी हो जाएंगे। आप कर्ण के कवच और कुंडल को याद करिए, वो कवच धारण किया था, इसीलिए उसके ऊपर बाणों का प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक इसी प्रकार से पाप के बाणों का प्रभाव अगर कोई नित्य कर्म करता है, संध्या करता है, उपासना करता है, वंदन करता है, तो उसके ऊपर इन पाप रूपी शरों का, पाप रूपी प्रहारों का प्रभाव नहीं पड़ेगा। दूसरा है नैमित्तिक। नैमित्तिक अर्थात किसी निमित्त से किया गया कर्म।
कोई ओकेजन हो, कोई निमित्त हो, जैसे हम करते हैं बर्थडे का सेलिब्रेशन कर रहे हैं, तो पूछा भाई यहाँ पर किस बात का है, तो बर्थडे है बताते हैं। ठीक इसी प्रकार से हमारे यहाँ कहा गया है बर्थडे को जात कर्म संस्कार, अर्थात जब कोई उत्पन्न होता है, जन्म होता है किसी का, तो उस समय जो संस्कार किए जाते हैं उसको कहते हैं नैमित्तिक। फिर अगला चरण है प्रायश्चित। हमने कोई भूल की, हमने कोई अपराध किया, तो उस कर्म के लिए जो कार्य किए जाते हैं उस कर्म से बचने के लिए उस कर्म के प्रायश्चित स्वरूप जो कार्य किए जाते हैं उसी को प्रायश्चित कर्म कहते हैं। यहाँ पर वेदांत सार में उदाहरण दिया गया है चंद्रायण व्रत का। चंद्रायण व्रत वह व्रत होता है जो कि चंद्रमा की कलाओं के अनुसार निर्धारित होता है और जिसमें यह मान्यता है, यह विधान है कि जैसे जैसे चंद्रमा घटता है वैसे वैसे हम अपने ग्रास को या कौर को घटाते जाते हैं और जैसे जैसे वो बढ़ता है उसी प्रकार से बढ़ाते जाते हैं। स्थिति यहाँ तक आती है कि पहली प्रतिपदा को एक कौर से शुरू करते हैं, फिर दूसरी को दूसरा कौर, तीसरा कौर, ऐसे पंद्रह कौर तक खाते हैं या पंद्रह ग्रास ग्रहण करते हैं। तो ये चंद्रायण व्रत है। आप याद करिए कि अगर किसी से बचपन में या या कहीं पर भी हमारे यहाँ मान्यता प्रचलित है कि अगर किसी के द्वारा गाय की हत्या हो गई हो तो गो हत्या के लिए किस प्रकार से प्रायश्चित किया जाता था, तो उसे गांव के बाहर कर दिया जाता था, मुंह बांध दिया जाता था, या उसी प्रकार से यहाँ पर प्रायश्चित कर्म भी है। इनका क्या करना चाहिए, इनका अनुष्ठान करना चाहिए। इस प्रकार से शुद्ध अंतःकरण के लिए दो चीज़ों की आवश्यकता है। एक तो जो हमारे काम्य और निषिद्ध कर्म हैं उनको निकालना, या इस प्रकार से एक व्यवहारिक उदाहरण के द्वारा समझिए कि जैसे नदियाँ प्रदूषित हो गई हैं, हमारे यहाँ गंगा निर्मल अभियान चल रहा है, तो उसके लिए पहला आवश्यक क्या है कि उसमें जो प्रदूषित तत्व हैं उन तत्वों को निकाल दिया जाए, और दूसरा फिर उस वह गंगा की निर्मल धारा को बनाए रखने के लिए गंगा ग्राम योजना है, जिनमें आसपास में तमाम वृक्षारोपण किया जाए, शुद्ध जल को डाला जाए, जल के प्रवाह को अवरुद्ध न किया जाए। अब तीसरा है इसमें शुद्ध अंतःकरण में फिर क्या है, इसमें इन्होंने बताया कि उसकी क्या क्या आवश्यकताएं हैं, शुद्ध अंतःकरण कैसे होगा। तो इसमें इन्होंने बताया कि इसके दो स्वरूप हैं, निर्गत निखिल कलमश तया, अर्थात जितने भी हमारे निर्गत निःशेषेण गता मतलब पूरी तरह से, निखिल माने संपूर्ण, कलमश तया माने पाप, जितने भी प्रकार के पाप जैसे तत्व हैं उन सब का निर्गत माने संपूर्ण रूप से निकाल दिया जाना। जैन धर्म में बहुत अच्छा उदाहरण दिया गया है कि जैसे कोई तालाब भरा हुआ है गंदे जल से, उस तालाब से पूरे गंदे जल को बाहर कर देना, जो अशुद्ध जल है उसको पूरी तरह से सुखा देना। और जैसे सुखा देते हैं तो स्थिति क्या बनती है? नितांत निर्मल स्वांतः। निर्मल माने पूरी तरह से मल से रहित, कहीं कोई भी वहाँ पर ऐसी वस्तुएं नहीं हैं जो हमें दूषित कर सकें। कबीरदास इस बात को भगवान के सामने कहते हैं कि अगर मैं निर्मल हो गया तो हम हमें आपके पास जाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि आप ही हमारे पास दौड़ते हुए चले आएंगे। वो कहते हैं कबीरा मन निर्मल भया ज्यों गंगा को नीर, कबीरा मन निर्मल भया ज्यों गंगा को नीर, पाछे पाछे हरि फिरें कहत कबीर कबीर। अर्थात जब हमारा मन निर्मल हो जाता है तो मैं भगवान के पीछे नहीं भगता हूँ, भगवान खुद हमारे पीछे भगते, अरे कबीर आओ, अरे कबीर आओ। यह है निर्मलता की महत्ता। जैसे ही हमारा मन निर्मल हो जाता है वैसे ही भगवान हमारे पास खुद चले आते हैं और हमें पुकारने लगते हैं, हमें अपने हमें अपने परम सत्ता का अंग बनाने बनाने लगते हैं। गोस्वामी तुलसीदास ने भगवान राम के मुंह से बहुत अच्छा इसी बात को कहलाया है कि मोहि कपट छल छिद्र न भावा। इसके पहले है कि निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। अर्थात जो व्यक्ति निर्मल होगा, निर्मल मन जन सो मोहि पावा, जो व्यक्ति निर्मल होगा, निर्मल मन वाला होगा, वही व्यक्ति मुझे प्राप्त कर सकता है। मोहि कपट छल छिद्र न भावा, मुझे कपट, कपटी, छली, छिद्र अर्थात दोषों से युक्त लोग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं हैं। तो यहाँ पर वेदांत सार में भी इसी तथ्य को कहा गया है कि जो व्यक्ति, जिस व्यक्ति का मन निर्मल नहीं होगा, जिस व्यक्ति के मन में छल है, छद्म है, तमाम प्रकार के द्वेष हैं, वह कभी भी परम सत्ता को प्राप्त नहीं कर सकता है। तो इसकी दूसरी शर्त यह है, अनुबंध चतुष्टय में अधिकारी की दूसरी शर्त है कि उसका मन जो है वह निर्मल होना चाहिए। अब मन निर्मल हो गया, इसी से केवल ब्रह्म की प्राप्ति नहीं हो जाएगी, इसके लिए फिर हमें अन्य साधन भी अपनाने पड़ेंगे, हमें अन्य कार्य भी करने पड़ेंगे। उस कार्य को इन्होंने बताया है साधन चतुष्टय संपन्ना। साधन चतुष्टय मतलब साधना नाम चतुष्टय, अर्थात साधनों का चतुष्टय, चार साधन हैं, साधना के चार खंभे हैं, इन खंभों पर ही मोक्ष का प्रसाद खड़ा होता है। इन खंभों पर ही हमें जो परम लक्ष्य है जीव बराबर ब्रह्म की, उसकी प्राप्ति होती है। तो पहला खंभा क्या है? पहला खंभा है नित्यानित्य वस्तु विवेक।
नित्यानित्य में दो चीज़ें हैं, यहाँ पर दीर्घ संधि है, नित्य और अनित्य वस्तु का विवेक। अर्थात नित्य क्या है, अनित्य क्या है, इस वस्तु का नित्य क्या है, अनित्य क्या है, इसका हमें विवेक, भली भांति ज्ञान। तो इसमें बताया गया है कि नित्य क्या है, जो नित्यता की परिभाषा क्या है। भगवान शंकराचार्य ने इसकी बहुत अच्छी परिभाषा दी है कि त्रिकालाबाधित्वम सत। जो त्रिकाल, त्रिकाल का मतलब तीनों कालों में, भूत में, वर्तमान में, भविष्य में, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, इन तीनों में अबाधित, जिसका कभी भी नाश न हो, वह नित्य तत्व है। और अनित्य अर्थात जो वर्तमान काल में हो, भूत में उसकी सत्ता ना रही हो या भविष्य में उसकी सत्ता समाप्त हो जाए, वह क्या है, अनित्य है। जैसे हम अपना ही उदाहरण लें तो जन्म के पहले हमारी सत्ता नहीं थी, जब हमारा जन्म हुआ था तो हमारी सत-, हमारे जन्म के पूर्व हमारी सत्ता नहीं थी, तब भूतकाल में हम नहीं थे और यह हमारी सत्ता हमेशा बनी नहीं रहेगी, भविष्य में भी हमारा विलोप हो जाएगा, हम नहीं रहेंगे, तो यह क्या हो गया, अनित्य हो गया। इस प्रकार से जो हमारा शरीर है यह नित्य तत्व नहीं है। संसार की हम जितनी भी वस्तुओं को देखते हैं, कुर्सी, मेज, नदी, पहाड़, गाड़ी, बंगला, कार, जितनी भी चीज़ें हैं, यह शाश्वत नहीं है, क्योंकि इनकी तीनों कालों में सत्ता नहीं रहती है। तो ये सारी की सारी वस्तुएं क्या हैं, अनित्य हैं। महात्मा बुद्ध को जो वैराग्य हुआ उसका कारण यही था कि जब उन्होंने देखा कि लोग हैं, चले जा रहे हैं, तो फिर उन्हें लगा कि नहीं, अब यह सत्ता, यह जो संसार है, यह क्षणभंगुर है, इस पर हमें आसक्त नहीं रहना है। कबीरदास ने इसको बहुत अच्छे ढंग से कहा है कि एक बार भगवान उनके पास आ गए और बोले कि बताओ कबीर तुमको क्या चाहिए, तो उन्होंने कहा का मांगूं कछु थिर न रहाई, देखत नयन चला जग जाई, इक लख पूत सबा लख नाती, तेहि रावण घर दिया नवाती। मैं तुमसे क्या मांगूं, कछु थिर न रहाई, कुछ भी स्थिर नहीं है। महात्मा बुद्ध ने इसी को कहा है कि हीनस्य मध्यस्य महात्मनोता सर्वस्य लोकस्य नित्यो विनाशः, अर्थात चाहे हीन हो, चाहे मध्यम हो, चाहे महान आत्मा हो, सर्वस्य लोकस्य नित्यो विनाशः, सभी का विनाश है। इसी को उन्होंने क्षणिक बात के रूप में प्रतिपादित किया है, अनित्यवाद के रूप में प्रतिपादित किया है। शंकराचार्य या वेदांत सार में यह चीज़ कही गई है कि हमें इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि क्या नित्य है और क्या अनित्य है। और फिर जैसे ही हमको नित्य और अनित्य का ज्ञान हो जाएगा तो कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति होगा वो क्या करेगा, वह किसे ग्रहण करेगा।
नित्य को ग्रहण करेगा या अनित्य को ग्रहण करेगा? सीधी सी बात है कि वह नित्य को ग्रहण करेगा और अनित्य के प्रति उसके मन में वैराग्य हो जाएगा। इसीलिए सूरदास कहते हैं, सूर, सूरदास प्रभु काम धेनु तजी छेरी कौन दुहावे। अर्थात जो नित्य वस्तु है उसको छोड़कर, काम धेनु को छोड़ करके बकरी को दूहने कौन जाएगा? तो जो नित्य वस्तु है हमें उसी को ग्रहण करना है। तो जैसे ही हमें इसका ज्ञान हो जाता है कि नित्य क्या है अनित्य क्या है, वैसे ही दूसरा चरण आता है इहा मूत्रार्थ फल भोग विराग। यहाँ पर इहा मूत्रार्थ में इह और अमूत्र, अर्थ फल भोग विराग यहाँ है। तो इह का अभिप्राय होता है इस लोक में और अमूत्र का अभिप्राय होता है परलोक में, जो हमारे यहाँ स्वर्ग लोक की बात कही गई है वहाँ इन दोनों के अर्थ जो विषय हैं और उनसे संबंधित जो फल हैं उनमें वैराग्य होना चाहिए। ये तो हम देखते हैं, अभी हमने चर्चा की कि इस लोक में जो वस्तुएं हैं उनका विनाश होता है, अभी हमने विभिन्न उदाहरणों द्वारा बताया गया। लेकिन जो क्या परलोक है, जो स्वर्गलोक है, क्या उसका भी विनाश हो जाता है? भगवान शंकराचार्य अपने ब्रह्मसूत्र भाष्य में बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट करते हैं कि जिस प्रकार से यथा कर्मचितो लोकः क्षीयते तथा पुण्यचितो लोकः अपि क्षीयते। जिस प्रकार से यह हमारा कर्म लोक में जो भी चीज़ें हैं, आज हमारे पास गाड़ी है कल टूट जाएगी, ठीक उसी प्रकार से पुण्यचितो लोकः, जो हमारे पुण्य के द्वारा अर्जित स्वर्ग लोक है, वह भी एक दिन उसका पुण्य जैसे ही पुण्य समाप्त होता है वैसे ही यहाँ पर वह फिर से पुनर्जन्म लेता है। गीता में इसी चीज़ को बहुत स्पष्ट रूप से कहा गया है, क्षीणे पुण्ये मृत्युलोके विशंति, अर्थात जैसे ही पुण्य क्षीण होता है फिर से हम इसी मृत्युलोक में आ जाते हैं। तो ना तो यह लोक ना ही परलोक, दोनों का जो सुख है वह स्थायी नहीं है, वह नित्य नहीं है। और जब यह नित्य नहीं है तो फिर हमें उस पर हमारी आसक्ति नहीं होनी चाहिए, उससे हमारा वैराग्य हो जाना चाहिए। इसीलिए कहा गया है विरागा, उससे हमारा निरासक्त भाव हो जाना चाहिए। इसी को वैराग्य की बात कही गई है। फिर यह प्राप्त कैसे होगा? ऐसे मन में आ गया कि नहीं हमको छोड़ दें इसको तो आ जाएगा? नहीं, केवल कहने से कुछ नहीं हो सकता है, उसको हमें व्यवहार में भी लाना पड़ेगा, उसको हमें साधना में भी लाना पड़ेगा। तो साधना के अंग रूप में कहा गया है शम, दम, उपरति, तितिक्षा, समाधान, श्रद्धा, इनको षटक संपत्ति कहा गया है। यह छह संपत्तियां हैं जो हमें साधना पथ की ओर अग्रसर कर, अग्रसरित करती हैं, जो हमें साधना पथ की ओर ले जाती हैं। श्रम का अभिप्राय क्या है? मन का संयम।
गीता में कहा गया है चंचल ही मन कृष्ण, हमारा मन बहुत ही चंचल है, वायु वेग से भी तेज दौड़ता है। श्री कृष्ण अर्जुन श्री कृष्ण से कहते हैं कि ये इसको रोकना तो बहुत कठिन है, ठीक उसी प्रकार से जैसे वायु को नहीं रोका जा सकता है। तो मन को रोकना, मन को अवरुद्ध करना। दूसरा है इन दम। दम का अभिप्राय है कि हमारी इंद्रियां भगती हैं, उनको भी रोकना। जिस भी कोई भी हम आसक्ति की वस्तु देखते हैं, उसमें उदाहरण दिया कि माला है, फूल है, ढेर सारी चीज़ें हैं, सुंदर स्त्रियां हैं, कामनी है, कंचन है, इनकी ओर देख करके जो हमारी इंद्रियां उसको आकर्षित होती हैं, तो इंद्रियों को भी रोकना। उसके बाद तीसरा चरण है उपरति। जब हमारा मन और हमारी इंद्रियां दोनों संयमित हो जाएंगी, दोनों जो हमें बंधनकारी तत्व हैं, जो बांधने वाली वस्तुएं हैं, आकर्षक वस्तुएं हैं, उनको रोक दिया जाएगा, तो उपरति का भाव आता है, त्याग का भाव आता है। उसके पश्चात है तितिक्षा। तितिक्षा बताता है शीतोष्ण द्वंद्व सहिष्णुता, ये परिभाषा दी गई है। शीतोष्ण मतलब यहाँ शीत अर्थात ठंडी, उष्ण का अभिप्राय गर्मी। यह प्राकृतिक शब्द है कि जितने भी प्रकार के द्वंद्व हैं, चाहे वो शीत और उष्णता की बात हो, गर्मी और ठंडी की बात हो, सुख और दुख की बात हो, लाभ हानि की बात हो, इन सब से सहिष्णुता, इन सबको सहन करने का भाव, यह जो है तितिक्षा है। योग दर्शन में इसी को परिभाषित किया गया है तपः द्वंद्व सहनम। जितने भी प्रकार के हमारे द्वंद्व हैं उनको सहन करना ही तप है, तो तितिक्षा एक प्रकार से तप है। उसके पश्चात जब हमारे मन में यह द्वंद्व सहिष्णुता का भाव आ जाता है, लाभ हानि जय पराजय से हम प्रभावित नहीं होते, तो यह स्थिति समा समाधान की होती है। समाधान का अभिप्राय है कि बिल्कुल सांसारिक वस्तुओं से वैराग्य लेकर के समाधिवत स्थिर रहना। और अगला चरण है श्रद्धा। श्रद्धा में यहाँ पर दो तत्वों का समावेश है। पूछा जाता है कि वेदांत सार के अनुसार श्रद्धा से अभिप्राय क्या है, तो इसमें दो हैं, गुरु और वेदांत वाक्य। किस पर हमको श्रद्धा रखनी है? जो हमारे गुरु हैं, जैसे स्वामी योगिन सदानंद अपने गुरु अद्वयानंद पर, या भगवान शंकराचार्य अपने गुरु गौड़पादाचार्य पर, गौड़पादाचार्य उनके परम गुरु थे। इस समय मुझे तो शंकराचार्य के परम गुरु गौड़पादाचार्य थे। शंकराचार्य के जो गुरु जी थे वह गोविंद भगवत पाद थे। तो इस प्रकार से गुरु और वेदांत वाक्य में।